हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है ascariasis. ये जो ascariasis disease है, ये Ascaris lumbricoides जो कि एक roundworm है, इसके कारण हो जाती है। और ये जो डिजीज़ है इसे हम ascariasis के नाम से जानते हैं। ह्यूमन बींग्स में स्पेशली जो चिल्ड्रंस होते हैं उनमें ये इन्फेक्शन होता है। जो भी फूड एंड वाटर हम कंज्यूम कर रहे हैं, जो भी हम खा रहे हैं, अगर वो कॉन्टामिनेटेड है, वो प्रदूषित है एस्कैरिस के एग्स से, तो ये जो डिजीज़ है ये हमें हो सकती है। और ये ज़्यादातर चिल्ड्रंस में होती है क्योंकि इसके जो एग्स होते हैं ये सॉइल में मिक्स होते हैं। इन्फेक्टेड पर्सन के फीसिस के थ्रू ये सॉइल में मिक्स हो जाते हैं और ये हमारे फूड तक पहुंचते हैं। तो इसका जो भी life cycle है ये पिछले वीडियो में मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है कि ये किस तरह से हमारे बॉडी में माइग्रेट करता है, इसका किस तरह से इन्फेक्शन हमारे शरीर तक पहुंचता है, ये सारी चीज़ें डिटेल में है। आप सभी वो वीडियो जा कर के देख लीजिएगा, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। आज हम सभी ascariasis disease के क्या क्या सिम्टम्स आते हैं, इसके क्या ट्रीटमेंट है और इसे हम किस तरह से कंट्रोल कर सकते हैं या फिर इसका प्रोफाइलेक्सिस। तो चलिए शुरू करते हैं। pathogenesis और सिम्टम्स। अगर हमारे इंटेस्टाइन में Ascaris lumbricoides हो जाए, ascariasis हो जाए, तो क्या सिम्टम्स हैं? ये जो अडल्ट वॉर्म्स होते हैं ये हमारे जनरली इंटेस्टाइन में रहते हैं, जिससे कि ये एंटेराइटिस कॉज करते हैं। एंटेराइटिस it means कि इंटेस्टाइन का इन्फ्लेमेशन हो जाता है, जिससे डायरिया होगा। ये जो अडल्ट्स है ये हमारे इंटेस्टाइन में रहते हैं और एक टॉक्सिन्स रिलीज़ करते हैं। ये जो टॉक्सिन है इससे हमारा जो इंटेस्टाइन का म्यूकस मेम्ब्रेन है ये इसमें इरिटेशन हो जाता है, जिसके कारण डायरिया होगा। नर्वस सिम्टम्स भी होंगे, जैसे कि convulsions, coma and nervousness. It means कि ये हमारे नर्व्स पे भी इम्पैक्ट पर डालेगा, नर्वस सिस्टम पे, जिसमें कन्वल्जन्स होंगे, यानी कि जो मसल कॉन्ट्रैक्शन सडन होगा अचानक से, कोमा हो सकता है, नर्वस फील कर सकता है टॉक्सिन्स के कारण। ये जो वॉर्म्स होते हैं ये हमारे प्रोटीन का जो डाइजेशन है हमारे इस इंटेस्टाइन में, इसको भी अफेक्ट करता है। तो हमें प्रोटीन जो है वो मिल नहीं पाती है, जिससे कि प्रोटीन की डिफिशियंसी हो जाती है। और चिल्ड्रंस में खास करके प्रोटीन डिफिशियंसी के कारण जो ग्रोथ होता है वो रुक जाता है, चिल्ड्रंस में स्लो ग्रोथ होना शुरू हो जाता है।
ये जो एस्कैरिस है ये ऑब्वियस है कि एब्डोमिनल पेन इनके कारण होगा, इनके कारण डायरिया, वॉमिटिंग, इवन हल्का फीवर भी आ सकता है। कभी कभी ये हमारे इंटेस्टाइन में एक जगह पर इतने ज़्यादा इकट्ठा हो जाते हैं जिससे कि ये हमारा जो इंटेस्टाइन का ल्यूमेन है, मान लो इसमें इतने ये इकट्ठा हो जाते हैं कि इसको पूरा ब्लॉक कर देते हैं, तो कोई भी जो फूड पास होगा वो पास नहीं कर पाएगा इनके कारण। तो इस केस में फाइनली सर्जरी करके ही वॉर्म्स को निकालना पड़ता है। ये तो रही अडल्ट की बात, अडल्ट वॉर्म्स क्या करते हैं। नाउ जो इनका लार्वल स्टेज हमारे बॉडी में गुजरता है, ये जो लार्वा होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होते हैं अडल्ट वॉर्म्स से भी ज़्यादा, क्योंकि ये हमारे ऑर्गन्स में हैमरेज कॉज करते हैं। ठीक है, हैमरेज कॉज करते हैं क्योंकि ये जो इंटेस्टाइन में रहते हैं ये वहाँ से बाहर चले जाते हैं, इंटेस्टाइन में छेद करके ये बाहर चले गए ब्लड वेसल्स में, और वहाँ से वो अलग अलग ऑर्गन्स में, kidney, brain, spinal cord, lungs में तो जा ही रहे हैं, वहाँ पे इनका लार्वल स्टेज पूरा होता है, जैसे कि हमने पिछले लाइफ साइकिल में देखा था। तो इस तरह से ये जगह जगह पे जा कर के हमारे जो वाइटल ऑर्गन्स है उसे भी अफेक्ट करते हैं। अगर लंग्स में इनका ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया तो निमोनिया होगा, ब्लड लॉस हो रहा है, अनीमिया हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो एस्कैरियासिस से रिलेटेड है। Diagnosis and treatment, इसका क्या टेस्ट है? इन्फेक्शन को हम पता लगा सकते हैं, जिसको भी ये प्रॉब्लम है उसका स्टूल एग्जामिनेशन कर सकते हैं। उसके स्टूल एग्जामिनेशन से हमें पता चल जाएगा कि उसमें अगर एस्कैरिस एग्स है, it means कि उसे ये डिजीज़ हो चुकी है। इसके लिए बहुत सारे मेडिसिन्स है, जैसे कि हेक्सिल रेसॉर्किनॉल क्रिस्टल्स, ये क्रिस्टल्स दिया जाता है, ये खाली पेट में दिया जाता है। और भी बहुत सारे एंटी हेलमिंथिक ड्रग्स है, जैसे चीनोपोडियम, ऑयल ऑफ चीनोपोडियम, इसे टेट्राक्लोरोइथाइलिन के साथ ही दिया जाता है, क्योंकि अगर हम सिर्फ और सिर्फ टेट्राक्लोरोइथाइलिन देंगे तो ये क्या करेंगे, ये जो वॉर्म्स है ये इरिटेट हो जाएंगे और ल्यूमेन को, इंटेस्टाइन में जो ल्यूमेन है इसे ब्लॉक कर देंगे। हेंस ये मिक्स करके दिया जाता है। और कुछ मॉडर्न ड्रग्स जो अभी बनी है जो कि बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है, मेबेंडाजोल, पिप्राजीन, एल्बेंडाजोल। और हमें पता है कि हमने इससे प्रीवियस भी जितने हेलमिन्थ्स के डिजीज़ पढ़े हैं उसमें ये सारी दवाइयाँ जो है वो बहुत ही इफ़ेक्टिव होती है। Now Prophylaxis और कंट्रोल, इससे हम किस तरह से बच सकते हैं। Soil pollution being the chief source of infection, सबसे ज़्यादा बीमारी फैलने का खतरा सॉइल पॉल्यूशन से ही होता है। तो जो स्पेशली चिल्ड्रंस होते हैं उन्हें हमें साफ़ सफाई, जो सैनिटरी हैबिट्स है, हैंड वॉश करना, ये सारी चीज़ें सिखानी होगी। जो भी अगर हम सब्जियां ला रहे हैं वो अगर उस तरह के सॉइल में बनी हैं तो हमें ला करके उसको थॉरली वॉश्ड करना है, बॉईल करना है, तब कंज्यूम करना है। फिंगर नेल्स कट करके रखने चाहिए, हैंड वॉश करना चाहिए खाने से पहले, और फिकल ट्रीटमेंट सिस्टम्स होने चाहिए, यानी कि जो भी फिकल मैटर्स है उसको केमिकली ट्रीट करना चाहिए ताकि उसके अंदर का जो भी एस्कैरिस एग है वो ख़त्म हो जाए। तो कुछ इस तरह से हम इस बीमारी को रोक सकते हैं। साफ़ सफाई जो भी हैबिट्स है उन्हें अपना करके इस बीमारी से बचा जा सकता है। वेजिटेबल्स जो वॉश कर रहे हैं हम हम अगर इसमें विनेगर डाल दें तो ये बहुत ही हेल्पफुल है। विनेगर डाल करके जो वेजीज अगर हम वॉश करते हैं वेजिटेबल्स, तो काफ़ी हद तक उसमें जो भी बैक्टीरिया है या एस्कैरिस के एग्स भी होंगे तो वो ख़त्म हो जाएंगे। तो कुछ इस तरह से हम इसका कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों यही था आज का टॉपिक ascariasis disease, इसके क्या क्या सिम्टम्स आते हैं और इसका क्या ट्रीटमेंट है, इसका क्या टेस्ट होता है और इसे कंट्रोल करने का तरीका। और इसके प्रीवियस में जो हमारा लाइफ साइकिल है वो हमने किया था, वो जाकर के वीडियो आप देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जिसमें हमने इसका पूरा लाइफ साइकिल इलेबोरेट किया था। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो, मेरे वीडियो से आपको कुछ भी हेल्प हुई हो, तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और हाँ, कमेंट्स में भी ज़रूर बताइएगा। Thank you so much everyone.